नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सन्मार घर में अगर आपके मंदिर है तो अच्छी बात नहीं है तो आप किसी रैक पर या पाटे पर पूजा करते होंगे वो भी जलेगा क्योंकि भगवान का एक निस्चित अस्थान होता है उत्तर पूरब दिशा में अब पूजा समगरी बहुत सारी होती है लेकिन कुछ ऐसी समगरी जो आपके अगर पूजा अस्थान पर है तो आप बड़े भागे साली हैं और आपका पूजा जल्दी सुईकार होगा वैसे त लेकिन कुछ ऐसी मुर्तियां कुछ ऐसी वस्तुएं जो आप अपने पूजा अस्थान पर रख ले तो मुस्किले जीवन की कम हो जाती है और उनमें से जो पहला वस्तु है वो है सिब्लिंग का मुर्ति या फिर सिब्लिंग सिब्लिंग छोटा सा रखें कभी भी बड़ा सिब्लिंग ना रखें अंगुठिय से छोटा और अगर आप पारत सिब्लिंग रखते हैं तो बहुत अच्छी बात सिब्लिंग का मतलब होता है सिब्लिंग की जियोती और यह सभी तरह की मुर्तियों से बढ़कर है इसलिए स जिविलिंग के साथ जो दूसरी बस्तू है वह आचमन करने के जैसे कि आचमन का मत्तब जब आप पूजा करते हैं तो एक चोटे से पात्र में लोटे में जल भर कर आप उसमें तूसी का पत्ता डालते हैं और एक चमच होता है आप उससे जल लेकर आचमन तीन बर गहन करते ह हैं ऐसा करने से पूजा का फल आपको दूगुना मिलता है तीसरी है पंचाम्रित अब पंचाम्रित रोज आप और पीद नहीं करते हैं कोई बात नहीं लेकिन कम से कम हर एक आदसी तिति को जरूर और पिद क्या करें पंचाम्रित बनता है दूद दही सहद घी और सुद ज अब ऐसे में यह जो है बीमारियों को नास करने वाला अगर आप रोज ही पंचाम्रित का भोग भगवान को लगा कर पूरे परिवार के लोग इसका परसाद ग्रहन करते हैं तो घर में कोई बीमार होगा ही नहीं अगर बीमार है तो ठीक हो जाएगा उसके बाद आता है चं फिणा करें लेकिन गला है कि यह जो संपन्नता का प्रती है कर और और अच्छत आप सिपजी कोनियमित रूप से एक दाना जरूर अरपीत करें लेकिन कभी भी पूरवजों का तस्वीर आप पुजा स्थान पर मत रखें वरना देवी देपता हो जाएंगे नाराज अगले दिन सुभर बासी पुस्प को आप तुरंद घर से बाहर निकाल कर किसी मिट्टी में डाल दें अब नेवैद का मतलब होता है मिठास मदूरता निवैद में अप फल भी भगवान को अरपित कर सकते हैं और नहीं कुछ है तो मिस्री या फिर बुड की डली उसी का भोग लगा है आप चाहें तो ड्राइब फ्रूट्स का भी भोग लगा सकते हैं आपकी मर्जी पर है लेकिन सिब जी और मादूर्गा गनेश जी की नवैद में तूलसी के पत्ते मड़ डालिएगा रोली लाल कलर क बुकनी और हल्दी को मिलाकर बनाई जाती है रोली का कलर लगभग लाली होता है जिसका नम कुमकुम भी है और हर पूजा में चावल के साथ इसको माथे पर लगा जाता है ये बहुत सूब है कहते हैं रोली और चावल का तिलक करने से आरोग यानि कि स्वास्त अच्छा र पहता है जब अप धूप जलाते हैं तो उसका अगनी और वायू पांस तत्तों से ही स्रिष्टी निर्मान हुआ है इसलिए हमारे धर्म में अनुष्ठान में पंच तत्तों की उपस्तिदी बहुत आवस्यक होती है गरूर घंटी जिस अस्थान पर घंटी बजने की आवाज नियमित रूप से आती है वहां का बातावरन हमेशा सुद पवीत बना रहता है नकात्म कुर्जा हटती है और नकात्मक्ता को हटाने के लिए आप घंटी बजाईए गड़ूर घंटी रखे लेकिन भूलकर भी जमीन परत्मात रखेगा उसको आसन पर ही रखिएगा संख जिस घर में संख होता है वहां लक्षमी जी जरूर रहती है संख वरुन पृष्ट में ब्रंभा अग्रभाग में गंगा और स्रस्ती नदियों का बास है तो तिर्थाटन से जो लाब मिलता है वही लाब संख के दर्सन और पूजन से मिलता है जल से भरा हुआ कलस देपताओं का आसन माना जाता है और जब जल को सुद्ध तत्व मानते हैं तो इस स्वर आक्रिष्ट होते हैं और इसको मंगल कलस भी कहा जाता है तो आप तांबे या कासे के कलस में जल भरकर उसमें आम के पत्ते डाल कर आप इसको इसके ऊपर स्वस्तिक का चिन्ह बना कर आप मौली धागा बांध कर रखिए आप कलस में पांच सुपाडी और एक पीली कोड़ी को अलग लग लाल कपने में बांध कर घर में इस्ति धन अस्थान पर पॉकेट में पर्स में रखे तो धन बढ़ेगा तांबे का सिक्का इससे सात्विक यानि पॉजटिव एनरजी एकदम से जिसको तांबे का सिक्का डाल देंग तो घर में सुपसांती समर पास तो भी से सगे से ना पूछ लें आप मंदिर ना निर्मान करवाएं ना ही खरीद कर लाएं बिना इसके उचित जाने कि आपको सूट करेगा या नहीं मादुरगा की तस्वीर या आप चरूर रखें घर में क्योंकि जिस घर में मा की तस्वीर होती है उस घर में लूप से मादुरगा को दो लॉंग और पीत करें तो मा की तस्वीर मूर्ती जरूर रखें गंगा जल आप एक छोटे से लोटे में गंगा जल कर भरकर रखें और इसी जल से भगवान को अवस्नान करें गंगा जल का कलस भी आप जल कलस की तरह रख सकते हैं मोर का पंक सर में नकात्मक उड़ जाए आही नहीं सकती वैसे बहुत सारी समग्रिया ऐसी है जो नियमित रूप से पूजा पाठ में यूज होता है सिंपल तरीके से जान ले देखिए जैसे कि हल्दी का गांट अगर आप हर गुरुबार को वगवान स्रीहरी को और पित करते हैं तो नियमित रूप से इत्र रूप में लगाकर मालक्षमी को और पित करें तो धन बढ़ता है एक चांदी का सिका पुजास्थान पर रखें आप लाल कलर का धागा लच्छा या फिर आप जिसको मौली धागा कहते हैं जरूर रखें सहद रखें हरी इलैंची रखें जो जीव को यह बहुत अच्छा वैसे बहुत साइज समग रही है लेकिन फिला आप से विद्या लेंगे हर हर महादेव धन्यवाद